नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, उत्तर प्रदेश सहित भारत के पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव होने जा रहे हैं और इन सभी राज्यों में जो आदर्श चुनाव आचार संहिता होती है वो लागू हो चुकी है। और आचार संहिता लागू होने के साथ ही हमारे बहुत सारे अभ्यर्थी दोस्त ऐसे हैं जो कि ये मान रहे हैं कि अब सब कुछ रुक गया है, अब कोई भी परीक्षा नहीं होने वाली है या नई वैकेंसी नहीं आने वाली है। तो इस वीडियो में हम आपसे चर्चा करेंगे कि कुछ ऐसी भर्तियाँ जो कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं और आप इनका लंबे समय से इंतज़ार भी कर रहे हैं, तो ये भर्तियाँ आने वाली हैं और आदर्श जो चुनाव आचार संहिता होती है उसका इस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। सबसे पहले बात करते हैं यूपीपीएससी के बारे में। तो यूपीपीएससी का कैलेंडर ये जनवरी के पहले सप्ताह में ही जारी कर दिया जाता था अक्सर यूपीपीएससी के द्वारा, लेकिन इस बार आयोग इंतज़ार कर रहा था कि सबसे पहले चुनाव आयोग चुनाव की तारीखें डिक्लेयर कर दे, उसके बाद एक कैलेंडर जारी हो, ताकि जो एग्ज़ाम की तारीखें हैं वो इलेक्शन वाले तारीखों से जाकर टकराएँ नहीं। तो 2022 का जो Exam Calendar है ये अगले 10 दिनों में आपके सामने होगा। ये देखिए मैक्सिमम है, इसके पहले भी ये Exam Calendar आपको देखने को मिल सकता है। पीसीएस 2022 एक बहुत ही अहम परीक्षा होती है जिसका इंतज़ार आप सभी लोगों को रहता है। तो पीसीएस 2022 का जो नोटिफिकेशन है, अगर आपके मन में ये आ रहा है कि ये नोटिफिकेशन अब इलेक्शन के बाद आएगा तो ऐसा नहीं है। पीसीएस 2022 का प्री का जो नोटिफिकेशन है ये आपको जनवरी के लास्ट सप्ताह या फरवरी के फर्स्ट वीक में देखने को आपको मिलेगा। परीक्षा कब होगी? तो परीक्षा अधिकतम जून या जुलाई में हो जाएगी। तो आपके पास समय कितना बचा हुआ है ये आप खुद कैलकुलेट करिए, क्योंकि पीसीएस की तैयारी करने के लिए आपके पास बहुत अधिक समय नहीं है, ये चार पाँच महीने। इसके बाद बात करें कि यूपीपीएससी के कैलेंडर में कौन-कौन सी भर्तियां इस साल मुख्य रूप से आ सकती हैं। तो देखिए, मैंने आपको बताया कि पीसीएस 2022 का नोटिफिकेशन ये तो आने ही वाला है। इसी के साथ जो अपर निजी सचिव की भर्ती है, जिसको आप एपीएस कहते हैं, एपीओ, तो एपीएस के लिए भी विज्ञापन जारी होगा और इसका उल्लेख भी कैलेंडर में रहेगा क्योंकि अधियाचन प्राप्त हो चुका है। शिक्षक भर्ती के अंतर्गत अगर बात करें तो एलटी ग्रेड का अधियाचन भी प्राप्त हो चुका है यूपीपीएससी को, तो एलटी ग्रेड के लिए भी विज्ञापन जारी हो सकता है, तो इसके लिए भी आप लोग बिल्कुल प्रिपेयर रहें। और इस बार पीसीएस जे, पीसीएस जे जो, जो परीक्षा होती है इसके लिए भी इसका भी उल्लेख जो होगा वो कैलेंडर में रहेगा, यानी कि पीसीएस जे की भी वैकेंसी आने वाली है। अगर आप इंतजार कर रहे हैं आर ओ ए आर ओ के बारे में, आर ओ ए आर ओ 2022 के बारे में, तो निश्चित रूप से कहा नहीं जा सकता कि आर ओ ए आर ओ 2022 की जो वैकेंसी है इसका उल्लेख कैलेंडर में रहेगा या नहीं रहेगा, लेकिन 2022 में संभावना पूरी बनी हुई है कि समीक्षा अधिकारी के लिए वैकेंसी आएगी। ठीक है, तो ये कुछ मुख्य भर्तियां होती हैं यूपीपीएससी के द्वारा और इन पर जो है चुनाव आचार संहिता का कोई प्रभाव नहीं है। तो इसकी तैयारी अगर आप कर रहे हैं किसी भी एक परीक्षा की या सभी परीक्षाओं की, तो आपके पास वक्त बिल्कुल भी नहीं है। देखिए, चुनाव चलेंगे और तमाम तरीके से लोग व्यस्त भी रहेंगे, आप भी बहुत अधिक व्यस्त रहेंगे, लेकिन इसी बीच जनवरी कब बीत जाएगी, फरवरी कब बीत जाएगी, मार्च कब बीत जाएगा पता नहीं चलेगा और अप्रैल से परीक्षाओं का दौर शुरू हो जाएगा। और जब परीक्षाएं आपके सर पर रहेंगी तब उस समय क्या होगा, उस समय यही रहेगा कि अब मतलब पूरी तैयारी तो हो नहीं पाएगी, तो थोड़ी बहुत तैयारी जो भी हो जाए, तो सफलता के लिए आपको ये जो जनवरी फरवरी मार्च आपके पास है, इसका पूरा का पूरा उपयोग आपको करना होगा। तो ये बात हो गई यूपीपीएससी के द्वारा आने वाली भर्तियों के बारे में। इसके अलावा अगर बात करें तो यूपी में टीजीटी, यूपी TGT, यूपी पीजीटी और जो अन्य भर्तियां आने वाली थी प्राइमरी भर्ती, इसके बारे में बस यही कहूँगा कि अब आपको चुनाव तक इंतज़ार करना होगा। तो यहाँ पर प्राइमरी की भर्ती, क्योंकि ये शिक्षा मूल अधिकार के अंतर्गत आती है, तो निश्चित रूप से भर्ती आएगी। TGT पीजीटी में थोड़ी सी देरी हो सकती है, लेकिन 2022 में ये तीनों भर्तियाँ संभावित हैं। मतलब ये कि आपको कुछ महीनों का इंतजार करना पड़ सकता है अगर आप इन परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो। लेकिन दोस्तों, आपको हताश होने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप TGT, पीजीटी या प्राइमरी शिक्षक भर्ती में शामिल होना ही चाहते हैं तो आपके पास एक ऑप्शन है। डी ट्रिपल एस बी का Exam Calendar जारी हुआ था और उसमें बताया गया था कि नेक्स्ट सिक्स मंथ में, यानी कि जून जुलाई तक आपको डी ट्रिपल एस बी में TGT, पीजीटी और प्राइमरी शिक्षक भर्ती के लिए विज्ञापन देखने को मिलेगा। पहला विज्ञापन जो कि पीजीटी के लिए होगा ये जल्दी जारी हो जाएगा, तो इसके लिए आपको बहुत अधिक इंतज़ार नहीं करना है। और ये दिल्ली अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की भर्ती होती है डी ट्रिपल एस बी, तो इस पर चुनाव आचार संहिता का कोई प्रभाव नहीं है। और अगर आप योग्यता रखते हैं तो आप डी ट्रिपल एस बी में भी पार्टिसिपेट करके अपनी जो जॉब है उसको पक्की कर सकते हैं। डेफिनेटली ये जॉब बहुत ही शानदार होती है और यूपी TGT पीजीटी के के कंपैरिजन में ये नौकरी कहीं अधिक अच्छी मानी जाती है, कहीं अधिक शानदार मानी जाती है। इसके बाद बात करें यूपी ट्रिपल एस सी के बारे में, तो यूपी ट्रिपल एस सी में जो पीटी की परीक्षा है ये तो 2022 में होगी ही होगी। कब होगी ये अब आपको पता है कि ये चुनाव पूरे हो जाएंगे उसके बाद होगी, लेकिन ये परीक्षा होगी। तो जिन लोगों के स्कोर कम रह गए हैं वो लोग अब पीटी की तैयारी में भी लग जाएं, क्योंकि स्कोर इस बार आपको इंक्रीज करना है। आपका जो परसेंटाइल है कोशिश करिए कि 90 से ऊपर ही रहे, ताकि हर भर्ती में आप पार्टिसिपेट कर पाएँ।
यूपी ट्रिपल एस सी पीटी परीक्षा 2021 जो पूरी हुई, उसके बाद लेखपाल भर्ती के लिए विज्ञापन जारी हो चुका है, आवेदन चल रहे हैं और हेल्थ वर्कर के लिए भी विज्ञापन जारी हो चुका है, आवेदन चल रहे हैं। इसके अलावा जूनियर असिस्टेंट और अन्य भर्तियां भी होने जा रही हैं, तो इसके लिए मुख्य परीक्षाएं होंगी। इन पर भी कोई प्रभाव नहीं होने वाला है आपके चुनाव आचार संहिता का, तो इसकी तैयारी भी अब आप करिए। और निश्चित रूप से ये जो परीक्षाएं हैं ये भी अप्रैल, मई या जून में करवाई जाएंगी, तो आपके पास समय बिल्कुल नहीं है। यूपी ट्रिपल एस सी का वीडियो का जो पुनः परीक्षा है, ये परीक्षा भी आपको पता है कि चुनाव के बाद कभी भी हो सकती है। मिला जुला कर अब आपके पास समय बहुत कम बचा हुआ है। अगर आप ये बहुत सारी वैकेंसीज जिसके बारे में आपको बता रहा हूँ, इनमें से कोई भी भर्ती की तैयारी आप कर रहे हैं, किसी भी नौकरी की चाहत आपके दिल में है, तो बस आपके पास कुछ महीने हैं, तीन या चार महीने मैक्सिमम। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप डिग्री कॉलेज में परीक्षा देकर असिस्टेंट प्रोफेसर बनना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको नेट क्वालिफाई करना पड़ता है। तो नेट की तैयारी अगर आप कर रहे हैं तब नेट भी तो 2022 में होगा ही होगा। वैसे तो सामान्यतः परीक्षा दो बार होती है, अगर आ, कोई ऐसा पेंडेमिक काल ना रहा हो तो दो बार होती है, लेकिन अगर सब कुछ ठीक ठाक रहा तो दो बार, और अगर नहीं रहा तो एक बार तो कम से कम आपको नेट देने को मिलेगा ही। बहुत सारे अभ्यर्थी ऐसे भी हैं जो कि लोअर पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, तो लोअर पीसीएस के लिए अभ्यर्थी लगातार मांग कर रहे हैं कि लोअर पीसीएस की परीक्षा जो है यूपी यूपीपीएससी के माध्यम से करवाई जाए, जबकि लोअर पीसीएस जो पिछली बार हुआ वो यूपी ट्रिपल एससी के माध्यम से हुआ। तो अभी इस पर कोई अपडेट नहीं है, लेकिन संभावना बनी हुई है कि लोअर पीसीएस के लिए भी विज्ञप्ति आ सकती है। ठीक है, तो फ्रेंड्स ऑल ओवर मैं आपसे यही कहना चाहूँगा कि आपके पास बहुत अधिक समय नहीं है, निराश होने का समय तो बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी जो भर्तियां मैं आपको बता रहा हूं इन भर्तियों पर आपके आदर्श चुनाव आचार संहिता का कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला है और चुनाव पूरे होने के बाद आपको ये परीक्षाएं देनी ही देनी है अगर आप इसमें आवेदन कर रहे हैं तो। तो मिला जुला कर सार संक्षेप यही है कि नई वैकेंसीज चुनाव के बाद आएँ, उसमें मुख्य रूप से यूपी में होने वाली TGT, PGT, पीआरटी की भर्ती हो सकती है, लेकिन और भी कई सारी भर्तियां हैं जिस पर आदर्श चुनाव आचार संहिता का कोई प्रभाव नहीं है और उनकी तैयारी आपको अभी से करना होगा अगर आप सफल होना चाहते हैं। डेफिनेटली ये वीडियो मैं इसलिए बना रहा हूँ आपके लिए ताकि अगर आपके मन में ये आ रहा है कि सब कुछ रुका हुआ है तो कुछ भी रुका हुआ नहीं है। आप मत रुकिए बस, अगर आप रुक गए तो सब कुछ रुका हुआ है, अगर आप चलते हैं तो सब कुछ चल रहा है। और याद रखिए कि कठिन प्रतियोगिता का दौर है, एक एक अभ्यर्थी जो है वो बड़ी कड़ी मेहनत करता है अगर वो चयनित होना चाहता है। आपको पता ही है कि बहुत कम पद आते हैं और एक एक सीटों पर जो आपका मतलब कि जो प्रतिस्पर्धा है वो मतलब गुना में नहीं है, यहाँ हज़ारों गुना में है। एक सीट पर हज़ारों लोग जो है दावेदारी अपनी करते हैं, तो ऐसी स्थिति में आपको जो है टॉप पर रहना है और ये काम सिर्फ मेहनत करके आप कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि करंट अफेयर को आप रोज़ पढ़िए। करंट अफेयर क्योंकि लास्ट टाइम में पढ़ेंगे तो इतना अधिक हो जाता है कि भूल जाता है। तो current affair note, current affair का नोट्स बनाते हुए आगे चलिए, स्टेटिक जीके पढ़ते रहिए और जो रेगुलर की चीज़ें हैं उसमें अपनी दिनचर्या को बहुत सही तरीके से रखिए। कोशिश करिए कि ऑल इंडिया रेडियो का जो न्यूज़ होता है उसको आप ज़रूर सुनें, इससे आपका जो करंट है काफ़ी अच्छा रहता है और समसामयिकी आपके ठीक से समझ में आती रहती है। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा और अगर आपको हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच इसे शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.